नमस्कार दोस्तों आज हम फुल रिव्यू डीटेल रिव्यू करने वाले हैं ओटोमेटिक वेल्डिंग हेलेमेट का दोस्तों इसे मैंने Amazon.in से मंगाया खा और इसे मैं यूजे यूज करते हुए एक वीक लगभग हो चुका है जो भी मेरा एक्सपेंस रहा है इसे यूज करते वे मैं आज आपके साथ सेयर करने वाला हुए तो यह है इस्ता बाक्स इसके बाक्स में कुछ विशेश इस्ताज कुछ एक्सिसरी जाती नहीं है बद एक यूजर मैनुवल होती है और यह हिलमेट होता है तो महीं चीज अपन करन मता दू तो इस वह टीक में और आर्क सभी में यूज करता है विसे इस पर लिखाए ग्राइंडिंग के लिए आप यूज कर सकते हैं तो यह हिलमेट है अपना जिससे आप देख रहे हैं इसकी यह इस बनावाट है यह साइट से यह इसी बनावाट है यह है यह है इसकी फिटिंग जो की इस तेवल है आप अबलग अलग साइच के ता से इस तेवल कर सकते हैं और अंबर इसमें यह लिखा लगावा आज जो की ओटोमेटिक विलिंग होता है जब लाइट वेल्डिंग की लाइट चालू होती है और बन होती है नॉर्माली मिलता है आपको वह जिसे ही व텐 की लिगाल चालू होती है यह लेजीग को शूद आपको आपको जैसे आप ऐलो गीवार आज में देखते हैं दिपता है तो इसे में प्रिक्टिकली अपने यूसक्त कर गए देखते हैं पूरी में आपको दिखा दूआ किसमे खिलियर व्यू आपको किस प्रणा का कि जो आपको गार करें जो आप光र्भा आप उस पहने रखते हैं जबाए पेलिंग नहीं का रहे होता है यह तो अगये ही तो इस थे आपको भड़ी दिखाई पिए बस यह पाई गरीन में दिखाई देती है जैसे आप सभ्यासिशोन दोता है ग्रीम को उस तरह का देखने को मिलता है तो अलिक्राद के वेल्डिंग करके दिखाएंगे कि किस तरह की प्रोटेक्शन आपको मिलती है इसे ओटेमेटिक किस तरह के से ये काम करता है चलिए किस तरह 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 किस तर दोस्तों देखा आपने इसा प्रिफ्टी के लिए किस तरीगे से ये उटोमेटिक काम करता है आसा करता हूँ आपको पसने राया होगा अब मैं आपको बताऊँगा मेरा परसनल एक्सप्रियेंस जो इस एक अपते के अंदर इसे यूज करते हैं हुआ है दोस्तों विएसे तो यह बहुत ही बड़िया चीज है अपनी आई प्रोटेक्टिक के लिए प्रोटेक्टिव चीज है बहुत एफेक्टिव लगा मुझे है फैस्ट टाइम यूज कर आ है इने लाइफ माय के ओटोमेटिक में तो हम लोग तो नॉर्मली यूज़ करते बार इस थुरू से जो हो था वह सुपड़ी टाइप जो होता है हिल्मेट पहले उपपर करो फिर नीचे करो फिर जो भी दो दख जाता है जब तक विल्दिंग जा करना होती फिर उसी जगह होती काफी अनकंपडल होता है और यह जो ओतोमेटिक होत दूसरा आपको तो भी गहुत कम इफेक्ट हो रहाएगा कि जब आप उपर नीचे करते है जब आपके अपनेवली काम करते है तो नीचे हेलमेट करते है तो कई न कई एका दी बात आपको फिल्दिंग देखने में आई जाती है हमी दिन भर काम करते हैं तो नॉर्मली कंड देखनों को मेली आती जिसके करण आपको में काफी प्रॉब्लम होती थी और फिर इसकी प्रॉब्लम भी काफी होती थी चेहरे पे जो इसे काफी मतलब एक वीक में मुझे बहुत अच्छा लगा इसका यूस की तो दोस्तों मैं आपको चाहूंगा रिक्रमेंड करना कि करेंड है कभी आप इसे केरफिली यूज करेंगे तो खराब होना है नहीं तो तो टूपना नहीं यह कुछ नहीं होना है तो एक तरिके से वन टाइम ही निमस्पेंट है काफी और बढिया चीजिए आपकी सेफ्टी के हैं क्या वेल्डिंग करने में सबसे दोड़ी प्रोब्लम जो होती है आखो की आपकी बरवादि होती है आपकी आचों ध्राब होती है आपको काफी रुफसान होता है वेल्डिंग की प्रिड में जो भी लोग काम कर रहे हैं और इंडिया में लोग इस तरीकी से अंपड़ो गवारत के काम करते हैं दोक्तों डाइरेक्ली वेल्डिंग देखते हैं जो कि बहुत बहुत जादा जादा उन्हें कि 2-5 साल में दो पांसाल तो उन्हें मालम नहीं परता है और आगे चलके बहुत जादा उनको डिक्कत हो जाती है दोस्तों मैं जरूर आपको इत्मेंट करता हो कि आप इसे या ओनलाइन अपने हिसाब से बाइचे और यूज कीजिए काफी सेटी के लिए बहुत बहुत जरूरी है आपकी सेटी के लिए से तो आपके वीडियो ज़िए अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और सेजिए और हाँ इसके पाइंग करने के लिए आप इसे देख सकते हैं टाइज और पूर डिटेल के साथ लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी तो जाएए और इसे देखिए और यह आपके विजट में है तो आप इसे जरूर बाइच कीजिए क्योंकि सेटी फरस्ट यह वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत झाल